नमस्कार। BA third year general English जो कि इस बार लास्ट बैच है 2023 का। इसके बाद तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के आधार पर पढ़ाई होगी तो ये जनरल इंग्लिश और English literature का जो डिवीज़न है वही ख़त्म हो जाएगा। तो फ़र्स्ट पेपर पर मैं पहले ही वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैंने आपको बताए थे, पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर्स भी आपको दिखाए थे। और आज के इस वीडियो में हम पेपर सेकंड को देखते हैं। कोशिश करूँगी कि इसी में पेपर थर्ड भी आपके लिए ऐड कर दूँ। तो ये एक पिछला पेपर है जो मेरे पास है और आपका इस साल जो 2023 में क्वेश्चन पेपर आने वाला है सेकंड पेपर, वो objective ही होगा। तो आपका क्वेश्चन पेपर कुछ कुछ इसी तरीके का होगा, यानी इसी तरीके के क्वेश्चंस होंगे। तो आप अपने आप को तैयार कर सकते हैं उस हिसाब से। ये पेपर आप देख लीजिए मेरे साथ। देखिए फ़र्स्ट क्वेश्चन देखिए the response और the reaction of the receiver to the message of the communicator is called. यानी जो रिसीवर होता है प्राप्त करने वाला, मैसेज को प्राप्त करने वाला, रेस्पॉन्स माने प्रत्युत्तर या प्रतिक्रिया, और द रिएक्शन, रिएक्शन भी प्रतिक्रिया होती है, ऑफ द रिसीवर प्राप्त करने वाले का, टू द मैसेज संदेश के प्रति, ऑफ द कम्युनिकेटर जो जिसने संदेश भेजा है। तो जो प्रतिक्रिया होती है रिसीवर की वो क्या कहलाती है? वो फीडबैक कहलाती है। फिर क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, what does surveillance means in mass communication. ये थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक हमेशा रहती है, जितने क्वेश्चन पेपर्स देखे हैं उनमें सब में ये गलती रहती है। जब डज आ गया तो यहाँ मीन्स नहीं आना चाहिए, mean. What does surveillance mean in mass communication. तो मास कम्युनिकेशन में सर्वेलांस का क्या मतलब होता है? सर्वेलांस का मतलब होता है monitoring information through service wires. फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, which type of audience are addressed in mass communication. तो मास कम्युनिकेशन में किस प्रकार की ऑडियंस को या दर्शकों को, श्रोताओं को एड्रेस किया जाता है, संबोधित किया जाता है, तो वो हेटेरोजीनियस होते हैं, यानी सभी तरह के जो मिक्स्ड टाइप के ऑडियंस होते हैं, एक ही तरह के नहीं होते, हेटेरोजीनियस होते हैं। फिर देखिए question number four, the term broadcasting refers to. जो शब्द ब्रॉडकास्टिंग है उसका मतलब क्या है? Airborne transmission of radio and TV waves, यानी जो रेडियो और टीवी की जो तरंगें होती हैं, वेव्स तरंगें होती हैं, वो एयरबॉर्न यानी हवाई आधार पर उनका ट्रांसमिशन होता है, एक जगह से दूसरी जगह उनको ले जाया जाता है हवा में, तो ये क्या कहलाता है? ब्रॉडकास्टिंग कहलाता है। Uh, फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, which among the following sentences is are correct. इनमें से कौन सा सेंटेंस करेक्ट है? तो ये जो चार सेंटेंस दिए हुए हैं इनमें से देखिए radio station like BBC and Voice of America are available on internet. ये जो स्टेशंस हैं, रेडियो स्टेशंस, ये इंटरनेट पर अवेलेबल हैं। लेकिन वो मुझे लग रहा है कि ये बाकी के दोनों भी सही हैं। Phone in program is also known as the interactive programming. तो जो फ़ोन इन प्रोग्राम होता है, इंटरेक्टिव प्रोग्राम होता है, मतलब आप किसी को फ़ोन करते हैं, वहाँ से आपको प्रतिक्रिया मिलती है, अपने क्वेश्चंस पूछते हैं। फ़ोन इन प्रोग्राम्स आपने रेडियो पर सुने होंगे, टीवी पर भी देखे होंगे, आप अपने क्वेश्चंस पूछते हैं, वहाँ से जवाब मिलते हैं, तो ये भी सही है। और radio bridge is a part of IT based on radio formats, ये स्टेटमेंट भी सही। तो मुझे लग रहा है कि ये ना डी होना चाहिए, है ना। ये मैं बी को काट दे रही हूँ, इसका आंसर डी सही है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which language was the Bombay Samachar first printed? तो बॉम्बे समाचार पहले गुजराती में प्रिंट हुआ था। फिर है which is the fourth pillar of democracy. तो चौथा खंबा, ये तो आपने खूब सुना होगा शब्द, यानी लोकतंत्र का चौथा खंबा किसको कहा जाता है? प्रेस को कहा जाता है। Which among the following is not a news agency. <coughs> तो इनमें से न्यूज एजेंसी कौन नहीं है? प्रसार भारती न्यूज एजेंसी नहीं है। फिर देखिए business and communication are has no effect on each other. ये कैसे हो सकता है? ये तो इसीलिए मैं मार्क नहीं करती, कभी-कभी गड़बड़ हो जाते हैं। ये देखिए कि बिजनेस यानी व्यापार और कम्युनिकेशन यानी संचार, सूचना का आदान प्रदान, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि इनका एक दूसरे पर कोई प्रभाव नहीं हो? तो ये तो आंसर एकदम ही गलत है, मार्क गलत कर दिया। ये देखिए इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है? जब एक चीज़, जब दो, मान लीजिए दो चीज़ें हैं, उनमें इनवर्स प्रोपोर्शन का रिलेशन है, तो एक चीज़ जब बढ़ती है तो दूसरी चीज़ घटती है, उसको इनवर्सली प्रोपोर्शनल कहा जाता है। जैसे कि मान लीजिए <clears throat> एक खेत, एक खेत की निराई करने में दस घंटे लगने हैं, है ना, और जैसे जैसे आपके घंटे बढ़ते जाएँगे तो वो जो काम है वो घटता जाएगा, है ना। या फिर एक आदमी को दस घंटे लगेंगे, अगर हम चार आदमी लगा दें तो फिर ढाई घंटा लगेगा। तो जैसे जैसे आदमी बढ़ते जाएँगे तो जो वर्किंग आवर्स है वो घटते जाएँगे। तो इसको क्या बोलते हैं? इनवर्सली प्रोपोर्शनल बोलते हैं। तो ये भी गलत आंसर होगा। बिजनेस में कम्युनिकेशन जितना ज़्यादा होगा तो बिजनेस उतना ही तो बढ़ेगा, तो ये रिलेशन भी गलत है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इसका सही आंसर होगा, है ना। तो इसको हम बी लगाते हैं। समझाना ज़रूरी होता है, कभी-कभी आप लोग कहते हैं कि मैडम डायरेक्ट आंसर बताएगा, और डायरेक्ट आंसर में यही तो होता है, आपको समझ में नहीं आएगा। फिर देखिए kinesics is the science of, kinetics होगा, काइनेसिक्स थोड़ी होगा। Kinetics is the science of नहीं भाई सही है, ये काइनेसिक्स ही है और काइनेसिक्स का मतलब होता है बॉडी लैंग्वेज। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, फिर effective and true communication depends on, तो जो प्रभावशाली और सच्चा कम्युनिकेशन किस चीज़ पर डिपेंड करता है, वो एबिलिटी टू कम्युनिकेट, आपके अंदर कितनी क्षमता है कम्युनिकेट करने की, उस पर डिपेंड करता है। Which of the following is not the part of seven C's of communication, तो जो कम्युनिकेशन के सेवन सीज हैं उनमें क्यूरियोसिटी नहीं है। वैसे तो ये क्वेश्चन भी गलत है क्योंकि सेवन सीज जो हैं कम्युनिकेशन के, उनमें क्लैरिटी है, कंसाइजनेस है, कंक्रीटनेस है, करेक्टनेस है, कोहेरेंट है, कंप्लीटनेस है और कर्टसी है। तो उस हिसाब से तो फिर ये भी नहीं आने चाहिए। आ, लेकिन चलिए चैनल और कंटेंट, ये तो ज़रूरी, कंटेंट ज़रूरी है। चैनल का मतलब माध्यम होता है, माध्यम भी ज़रूरी है, क्लैरिटी तो ज़रूरी है ही, है ना। क्यूरियोसिटी को ही हम यहाँ बाहर कर सकते हैं। ये जो क्वेश्चन पेपर जिसने बनाया है थोड़ी सी उसके बिहाफ पे गलती है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। The word communication is derived from Latin भाषा से लिया गया है। Another name for interpersonal communication is, तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के लिए दूसरा जो शब्द है, उसके लिए दूसरा शब्द जो प्रयोग किया जाता है वो डियाडिक कम्युनिकेशन है। इसमें ये दो लोगों के बीच का कम्युनिकेशन है जिसमें verbal language, non verbal language, body gestures, body language, psychological attributes, बहुत सारी चीज़ें शामिल होती हैं। तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के लिए दूसरा शब्द डियाडिक कम्युनिकेशन है, ये याद रखिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, और इसमें से हो सकता है काफ़ी क्वेश्चन आपके लिए रिपीट भी हो जाएं, गारंटी कोई नहीं है, लेकिन काफ़ी क्वेश्चंस आ भी सकते हैं आपके एग्जाम में, तो ध्यान से पढ़िएगा और याद भी कर लीजिएगा। Communication involves blank space active interaction with our environment. यहाँ भी इसका जवाब ऑल ऑफ these होना चाहिए। क्या गड़बड़ लगा दी है ना, ये होना चाहिए ऑल ऑफ these. देखिए कम्युनिकेशन में सारी चीज़ें शामिल हैं, फिजिकल इंटरेक्शन भी होना चाहिए हमारा, बायोलॉजिकल इंटरेक्शन होना चाहिए, सोशल इंटरेक्शन तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हमारे एनवायरनमेंट से। तो इसका जो जवाब है ऑल ऑफ the above होगा। Kuldip Nayar is well known for, Kuldip Nayar को तो आप अच्छे से जानते ही हैं, कॉलम राइटिंग के लिए जाने जाते हैं, कॉलमनिस्ट हैं। फिर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, what does Berliner mean, Berliner का क्या मतलब है? आ, ये एक न्यूज़पेपर फॉर्मेट है।
इसके लिए एक वर्ड और आता है midi, M I D I, है ना। बर्लिनर जो न्यूज़पेपर फॉर्मेट है उसके लिए दूसरा वर्ड है M I D I, midi, उसको भी याद कर लीजिएगा, वो भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो ये एक न्यूज़पेपर फॉर्मेट है, थोड़ी इसके बारे में और जान लीजिए, जिसके पेजेस नॉर्मली उनका जो मेजरमेंट होता है वो 315 बाय 470 मिलीमीटर्स होता है, यानी 12.4 इंचेस इंटू 18.5 इंचेस, है ना। आ, तो ये आप याद रखिएगा। इसका जो फॉर्मेट है थोड़ा सा लंबा होता है और मार्जिनली थोड़ा वाइडर होता है टेबलॉइड से, टेबलॉइड और या फिर कॉम्पैक्ट फॉर्मेट जो होता है उससे थोड़ा सा बड़ा और थोड़ा सा वाइडर होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। काफ़ी डिफ़िकल्ट रहेगा आपका ये सेकंड पेपर, बहुत मेहनत करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, select the statement about business communication that is not true. तो इसके ऑप्शंस आप देख लीजिए, यानी ये भी मुझे गलत ही है, इसका ये जवाब नहीं है। सेलेक्ट द स्टेटमेंट यानी आपको वो कथन चुनना है about business communication, business communication के बारे में, दैट इज़ नॉट ट्रू, जो सच नहीं है। तो अपवर्ड और डाउनवर्ड ये पहला ऑप्शन है। Business communication takes many forms, oral, print and electronic, यानी बिजनेस कम्युनिकेशन के बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं। ओरल मौखिक होता है, प्रिंटेड होता है, छपा हुआ होता है और इलेक्ट्रॉनिक होता है। तो देखिए ये बिल्कुल सही है। और in business you will be judged on your professional expertise not your communication ability, यानी बिजनेस में आपको आपकी जो प्रोफेशनल एक्सपर्टीज़ है, यानी आप अपने प्रोफेशन के बारे में, व्यवसाय के बारे में कितने एक्सपर्ट हैं, कितना जानते हैं, उसके आधार पर आप जज किए जाएंगे, ना कि कम्युनिकेशन एबिलिटी के आधार पर। तो ये स्टेटमेंट गलत है, आपको कम्युनिकेशन भी आना चाहिए बिजनेस में, सिर्फ प्रोफेशनली एक्सपर्ट होना काफ़ी नहीं है, लेकिन बल्कि आपको कम्युनिकेट करना भी आना चाहिए। तो जो स्टेटमेंट गलत है ये वाला है। और डी देख लीजिए, इफ़ यू कम्युनिकेट वेल, अगर आप अच्छे से कम्युनिकेट करते हैं, अपनी बात को कह पाते हैं, you are likely to be promoted, तो आपका प्रमोशन होने की संभावना होती है। तो ये बात भी सही है, अगर आपका अच्छा कम्युनिकेशन है, अपने बॉस से, बाकी लोगों से अच्छी बात कर पाते हैं, तो आपका प्रमोशन होना लाजमी है। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। तो गलत स्टेटमेंट यहाँ पर ये है सी। दोनों ही चीज़ें ज़रूरी हैं आपके लिए, प्रोफेशनल एक्सपर्टीज़ और कम्युनिकेशन एबिलिटी दोनों चाहिए, तो सी गलत है। फिर देखते हैं next question 19, when we consider the communication activities of an organization from an overall point of view, the activities fall into three broad categories.
तो जब हम एक संगठन की कम्युनिकेशन एक्टिविटीज़ को देखते हैं तो वो तीन ब्रॉड कैटेगरीज में आती हैं, इलेक्ट्रॉनिक, फेस टू फेस यानी आमने सामने, और इंटरनल यानी कि आंतरिक। फिर देखिए कम्युनिकेशन हेल्प्स इन, कम्युनिकेशन मदद करता है कल्चरल प्रमोशन में। uh, फिर देखिए the Indian television network is known as, तो भारत का जो टेलीविज़न नेटवर्क है उसको दूरदर्शन कहते हैं। ये तो आपको अच्छे से मालूम ही है, आसान सवाल है। फिर देखिए which agency is responsible for the promotion of books in India, तो भारत में बुक्स का प्रमोशन करने के लिए कौन सी एजेंसी है, कौन सा अधिकरण है जो कि रेस्पॉन्सिबल है, जिम्मेदार है? National book trust of India, है ना, ये इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। फिर देखिए the document that is use to communicate within the organisation is called, तो वो डॉक्यूमेंट जिसका प्रयोग किया जाता है कम्युनिकेट करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन के अंदर, उसको कहा जाता है मेमो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number twenty four, communication without words, शब्दों के बिना किए जाने वाला कम्युनिकेशन क्या कहलाता है? Non verbal communication. To decode a message is to, यानी एक मैसेज को डिकोड किया तो इसका क्या मतलब हुआ, डिकोड करने का क्या मतलब है? इंटरप्रेट अ मैसेज, आपने उसका इंटरप्रिटेशन किया, उसकी व्याख्या की कि उसका मतलब क्या है, ये बताया। फिर है technical accuracy of language means, एक भाषा की जो तकनीकी सटीकता होती है, एक्यूरेसी माने सटीकता, तो उसका क्या मतलब है? Correctness of grammar, spelling and punctuation, कि भाई उस, वो ग्रामर के आधार पर, व्याकरण के आधार पर करेक्ट है, स्पेलिंग सही है और उसमें पंक्चुएशन सही है, कहाँ कॉमा होना चाहिए, फुल स्टॉप होना चाहिए, सेमीकोलन होना चाहिए, वो पंक्चुएशन कहलाता है। तो ये सारी चीज़ें सही होनी चाहिए तभी लैंग्वेज एक्यूरेट होती है। फिर है आईसीटी यानी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ये इसकी फुल फॉर्म है। अच्छा <laughs> पहले अच्छा यही क्वेश्चन है, ICT in modern parlance means, यानी आधुनिक युग में आईसीटी का क्या मतलब होता है? तो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ये मतलब होता है। फिर देखिए <coughs> which of the following consist of simple process of communication, यानी इनमें से किसमें कम्युनिकेशन का सिंपल प्रोसेस, साधारण प्रक्रिया होती है। Message source feedback, message source message receiver, message source medium message receiver, तो ऑल ऑफ the above इसका सही जवाब है, सभी में होती है। Which among the following is not an English daily, इनमें से कौन सा एक अंग्रेजी का समाचार पत्र नहीं है, है ना, डेली जो रोजाना निकलने वाला समाचार पत्र है, तो जो पंजाब केसरी है वो इंग्लिश का नहीं है।
बाकी the patriot और the Hindu, the Deccan Chronicle ये इंग्लिश के ही हैं। फिर देखिए Vividh Bharati is connected with, तो विविध भारती किससे कनेक्टेड है? आपने सुनी होगी विविध भारती तो ऑल इंडिया रेडियो की सेवा है, तो इसका सही जवाब ए है, A I R. Interpersonal communication is, interpersonal communication कब होता है? When more than two persons are involved, यानी जब दो से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व होते हैं। अच्छा, इंट्रापर्सनल, हाँ इंटरपर्सनल में तो दो होते हैं और इंट्रापर्सनल में दो से ज़्यादा होते हैं, तो स्पेलिंग पे ध्यान दीजिएगा। मुझे थोड़ा डाउट हो रहा था कि भाई इंटरपर्सनल में दो से ज़्यादा कहाँ हो गए, इंट्रापर्सनल है, स्पेलिंग देखिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, external communication can involve communication with. External communication में कम्युनिकेशन किससे शामिल हो सकता है? सप्लायर्स के साथ, सर्विस कंपनीज के साथ, कस्टमर के साथ, ऑल ऑफ the above. तो जो बाहरी कम्युनिकेशन है, एक्सटर्नल माने बाहरी कम्युनिकेशन, तो बाहरी कम्युनिकेशन में ये सारी चीज़ें आती हैं, सप्लायर और सर्विस कंपनीज और कस्टमर्स, तो ऑल ऑफ the above सही जवाब है। In the work place internal personal communication is, तो कार्यस्थल पर जो इंटरनल पर्सनल कम्युनिकेशन है वो क्या है? Can have a significant impact in ही की जगह यहाँ दी होना चाहिए, टी एच ई द है ना, in the success of the operation. तो उसका इफेक्ट होता है, सिग्निफिकेंट माने महत्वपूर्ण, इम्पैक्ट माने प्रभाव होता है, इन द सक्सेस माने सफलता में, ऑफ द ऑपरेशन यानी कार्य के, तो जो कम्युनिकेशन है uh, वो सफलता पर प्रभाव डालता है, तो ये सही जवाब है। बाकी के जो दोनों हैं अनएक्सेप्टेबल यानी अस्वीकार्य है, तो ये तो नहीं हो सकता भाई, कम्युनिकेशन अस्वीकार्य कैसे हो सकता है। और जो सी इसका जवाब है, देखिए शुड बी एनकरेज्ड, एनकरेज्ड होना चाहिए विद नो रेस्ट्रिक्शंस, यानी बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के इसको एनकरेज करना चाहिए। यानी सारे टाइम अगर कम्युनिकेशन ही करते रहेंगे तो काम कब करेंगे, तो बिना रेस्ट्रिक्शन के तो नहीं होना चाहिए, उतना ही होना चाहिए जितना ज़रूरी है, तो ये भी सही जवाब नहीं हो सकता। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखिए, on what kind of communication does a business depend, यानी किस प्रकार के कम्युनिकेशन पर एक बिजनेस, एक व्यापार निर्भर होता है। थोड़ा सा क्लैरिटी कम है क्वेश्चन में, लेकिन देखिए इसके आ, हम ऑप्शंस देखते हैं। The nature of the business, यानी बिजनेस किस प्रकार का है, नेचर माने प्रकृति होती है, बिजनेस व्यापार की प्रकृति। The nature of the its business environment, यानी नेचर माने प्रकृति, ऑफ इट्स बिजनेस यानी इसके व्यापार के, एनवायरनमेंट होता है वातावरण, तो व्यापार के वातावरण की प्रकृति। How geographically dispersed it is, यानी कितना जियोग्राफिकली माने भौगोलिक रूप से, डिस्पर्स्ड माने फैला हुआ, इट इज़ ये है।
तो इन सभी पर निर्भर करता है। इसका जवाब डी होगा, ऑल ऑफ द एबव, यानी जो कम्युनिकेशन है वो भी इन सब पर निर्भर करता है और बिजनेस इन सब पर निर्भर करता है। किस प्रकार का बिजनेस है तो उसी हिसाब से कम्युनिकेशन किया जाएगा, है ना। बिजनेस एनवायरनमेंट जिस प्रकार का है उस हिसाब से कम्युनिकेशन होगा। ज्योग्राफिकली डिस्पर्स, यानी मान लीजिए आपका बिजनेस केवल इंडिया में है या फिर आपका इंडिया, पाकिस्तान, चाइना सब जगह फैला हुआ है, तो ज्योग्राफिकली आपका कहाँ फैला हुआ है इस पर भी आपका कम्युनिकेशन डिपेंड करता है। भाई चाइना में जाएंगे तो चाइनीज़ आनी चाहिए आपको या फिर इंग्लिश आनी चाहिए, है ना। पाकिस्तान जाएंगे थोड़ी उर्दू आनी चाहिए, तो इस पर भी डिपेंड करता है। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑल ऑफ द एबव होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, <clears throat> mark the most correct completion of the sentence beginning, यानी इस, ये जो सेंटेंस यहाँ शुरू हो रहा है इसका सबसे करेक्ट, सबसे सही कंप्लीशन कैसे होगा, ये सेंटेंस सबसे सही तरीके से पूरा कैसे होगा। तो सेंटेंस की शुरुआत है क्रॉस कल्चरल कम्युनिकेशन, यानी अंतर सांस्कृतिक कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन संप्रेषण हिंदी में होता है, यानी एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति के बीच जो आदान प्रदान है या संप्रेषण है। अब ये कैसे पूरा होगा सेंटेंस, तो इसके लिए डी वाला सबसे सही तरीका है। Is consistent if all communications share a common language background, यानी ये क्रॉस कल्चरल कम्युनिकेशन कंसिस्टेंट होगा, सही होगा अगर सारे कम्युनिकेशन, सारे संप्रेषण शेयर करते हैं, भागीदारी करते हैं अ कॉमन लैंग्वेज बैकग्राउंड, एक समान भाषा की पृष्ठभूमि का। मतलब कि अगर हमें भी इंग्लिश आती है, सामने वाले को भी इंग्लिश आती है, तो हम अपनी बात चाहे वो कल्चरल हो, हम अच्छे से उसके साथ शेयर कर पाएंगे, है ना। अगर हम हिंदी के हिसाब से चलेंगे तो सामने वाले को ज़रूरी नहीं हिंदी आती हो, है ना। कोई भी भाषा है, तमिल स्पीकिंग अगर है कोई व्यक्ति तो ज़रूरी नहीं सामने वाले को तमिल आती हो। तो अगर सेम लैंग्वेज होगी, कॉमन लैंग्वेज बैकग्राउंड होगी, तो जो क्रॉस कल्चरल कम्युनिकेशन है वो कंसिस्टेंट होगा, वो सही होगा। तो इसका जवाब डी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए, audience and feedback are two main components of. तो ऑडियंस और फीडबैक दो मुख्य कंपोनेंट हैं। तो यहाँ जो ऑप्शंस हैं, inter interpersonal communication, interpersonal communication, mass communication, तो जवाब तो इसका ऑल ऑफ these होना चाहिए था। हर प्रकार के कम्युनिकेशन में ऑडियंस भी होना चाहिए, ऑडियंस मतलब श्रोता होना चाहिए और फीडबैक भी मिलना चाहिए कि भाई सामने वाले को हमारी बात समझ में आ रही है, नहीं आ रही है, उस पर क्या असर हो रहा है। तो ये तो आधार है किसी भी कम्युनिकेशन का, यानी सुनने वाला होना चाहिए और उससे फीडबैक भी मिलना चाहिए। तो वैसे तो इसका आंसर ऑल ऑफ these होना चाहिए।
लेकिन अब यहाँ नन ऑफ़ these they रखा है तो फिर हमें एक चुनना ही होगा। तो जब हम एक चुनेंगे इसमें से तो हम मास कम्युनिकेशन को चुनेंगे, है ना? ऑडियंस और फीडबैक दो मुख्य कंपोनेंट हैं मास कम्युनिकेशन के। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिए। Which of the following statements is true regarding culture यानी संस्कृति के संबंध में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो इसका जवाब सी सही है। कल्चर ऑफन प्रोवाइड्स यानी संस्कृति अक्सर उपलब्ध कराती है। डिटेल्ड प्रेस्क्रिप्शंस यानी विस्तृत प्रेस्क्रिप्शन होते हैं कि फॉर अप्रोप्रिएट बिहेवियर यानी अप्रोप्रिएट माने उचित बिहेवियर व्यवहार, कि आपको ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए। हर कल्चर का अलग अलग होता है ना, जैसे कहीं पर्दा है, कहीं कोई ड्रेस है, कहीं कोई सिस्टम है। तो ये व्यवहार के तरीके हर संस्कृति अलग अलग उपलब्ध कराती है। तो ये सी सही जवाब है। The aim of cross cultural communication training is to यानी जो क्रॉस कल्चरल कम्युनिकेशन की ट्रेनिंग है, प्रशिक्षण दिया जाता है कि आप दूसरी संस्कृति के लोगों के बीच जाएँ तो किस तरीके से कम्युनिकेट करें, इसकी, इसका ट्रेनिंग दिया जाता है तो इसका उद्देश्य क्या है? डेवलप बिजनेस एटिकेट्स यानी आपके अंदर बिजनेस के एटिकेट्स आने चाहिए, आपको सलीका आना चाहिए कि किस तरीके से बिजनेस किया जाता है। दूसरी संस्कृति के लोगों के बीच जाना है आपको तो आप अपने हिसाब से बात नहीं करेंगे, उनके हिसाब से बात करेंगे, तभी वो आपका सामान खरीदेंगे, है ना? तो ये बी इसका सही जवाब होगा। फिर cultural intelligence help us to know cultural differences, C सही जवाब है। यानी एक सभी संस्कृतियों के बीच में डिफरेंसेस होते हैं तो वो अंतर हमको समझना होता है और ये किससे आता है? कल्चरल इंटेलिजेंस से। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए, which of the following is not one of the suggested techniques for overcoming cross cultural communication barriers, यानी ये जो नीचे टेक्निक्स दी गई हैं इनमें से कौन सी ऐसी नहीं है जिसमें कि ओवरकम माने जीता जा सके। क्रॉस कल्चरल कम्युनिकेशन यानी एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति के बीच कम्युनिकेशन के जो बैरियर्स हैं यानी जो बाधाएँ हैं उनको पार किया जा सके। तो इनमें से कौन सा नहीं है? Use commonly accepted business jargons. तो jargon use commonly accepted business jargons का मतलब है जो सामान्य रूप से बिजनेस में प्रयोग किए जाने वाले शब्द हैं। जार्गन्स एक निरर्थक शब्द आप प्रयोग बोल सकते हैं जो दूसरों की समझ में नहीं आते, तो आप इनको प्रयोग करेंगे तो ये तो आपके लिए कोई हेल्पफुल थोड़ी होगा, है ना? तो ये सहायक नहीं है हमें उन बाधाओं को जीतने में। बाकी जो तीन हैं उनको भी समझ लीजिए, वो तीनों क्यों सही जवाब हैं और ये क्यों नहीं है हमारे लिए helpful. Listen for understanding not agreement, यानी आपको समझने के लिए सुनना है दूसरों की बात, ज़रूरी नहीं आप उनसे सहमत हों। Be alert to cultural differences, यानी आपको अलर्ट रहना है, सावधान रहना है कल्चरल डिफरेंसेस के प्रति, जो सांस्कृतिक भेद हैं उनके प्रति। इन कस्टम्स एंड बिहेवियर, यानी उनके जो रीति रिवाज हैं और जो उनका व्यवहार है। फिर जो डी है observe culture difference and etiquette, यानी आपको ऑब्जर्व करना है, ध्यान से देखना है कि कैसे उनकी संस्कृति और उनका एटिकेट यानी उनका जो व्यवहार है हमसे डिफरेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which is not the quality of a reporter, इनमें से कौन सी एक रिपोर्टर की क्वालिटी नहीं है? तो जो ऑप्शंस हैं हमारे पास, टीम स्पिरिट होनी चाहिए, टीम की भावना होनी चाहिए, आउटगोइंग नेचर यानी आउटगोइंग नेचर का मतलब जिसमें कॉन्फिडेंस होता है जिसकी नेचर में, तो वो भी ज़रूरी है। A nose for the news, यानी कहाँ न्यूज़ है उसको सूंघने की शक्ति होनी चाहिए, कहाँ खबर अच्छी मिल सकती है, तो वो भी होना चाहिए। फिर एडिटिंग इंटरव्यूज़ फॉर यूज़, यानी जो इंटरव्यू हैं उनको एडिट करना यूज़ के लिए, हालांकि ये भी क्वालिटी है लेकिन हम इसी को हटा सकते हैं, बाकी तो तीनों बहुत ज़रूरी हैं। फिर एक्सपेंड एफएम, एफएम को क्या बोलते हैं, फुल फॉर्म क्या है एफएम की? फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, वैसे तो सभी इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। जर्नलिज्म is, journalism क्या है? Something that requires a professional degree और ट्रेनिंग, है ना, एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए प्रोफेशनल डिग्री चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साइंस और सिंबल्स ऑफ कम्युनिकेशन, यानी संप्रेषण के जो संकेत हैं, प्रतीक हैं, उनमें इंक्लूड होता है, शामिल होता है। लिप मूवमेंट, होठों का मूवमेंट भी होता है, नॉडिंग ऑफ हेड, सिर हिलाना भी होता है, हैंड मूवमेंट, हाथों का मूवमेंट भी होता है। तो ऑल ऑफ the above सही जवाब है। कम्युनिकेशन नीड्स, कम्युनिकेशन के लिए ज़रूरत होती है सेंडर, यानी जो मैसेज भेजता है, रिसीवर जो मैसेज को प्राप्त करता है, और चैनल माने एक माध्यम। तो ऑल ऑफ the above इसका भी सही जवाब है। फिर which of the following is not the means of mass communication, तो इनमें से कौन सा मास कम्युनिकेशन का एक उदाहरण नहीं है? रेडियो है, टेलीविज़न है, सिनेमा है, टेलीफोन इसमें शामिल नहीं किया जाता है। फिर है a volunteer announcer for the campus radio station reading the news headlines during his shift is engaged in, यानी आपने देखा होगा कि कैंपस रेडियो स्टेशन होते हैं, जैसे हमारी डी बी आर यू जो हमारी doctor B R Ambedkar university है, उसका भी अपना एक रेडियो स्टेशन है। तो उसमें जो एक वॉलंटियर अनाउंसर है जो न्यूज़ हेडलाइंस पढ़ रहा है, वो किस में शामिल है या क्या कर रहा है? वो मास कम्युनिकेशन कर रहा है।
फिर communication is the process of by which messages are transferred from a source to a receiver यानी एक कम्युनिकेशन यानी संप्रेषण इज़ द प्रोसेस वो प्रक्रिया है बाय विच जिसके द्वारा मैसेजेस आर ट्रांसफर्ड मैसेजेस भेजे जाते हैं फ्रॉम अ सोर्स एक स्रोत से टू अ रिसीवर एक प्राप्तकर्ता के पास। Who said it ये किसने कहा? ये रोजर्स एंड शूमेकर ने कहा है। फिर है the primary function of interpersonal communication is तो जो प्राइमरी फ़ंक्शन है, जो पहला कार्य है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन का, वो है रिलेशनशिप बिल्डिंग संबंध बनाना। फिर है what is the role of channels to bring out effective and successful communication तो जो चैनल है, माध्यम है, उसका क्या रोल है? एक इफ़ेक्टिव माने प्रभावशाली और सक्सेसफुल माने सफल कम्युनिकेशन पैदा करने में। उसका रोल है to start the process of sending a message यानी एक मैसेज जाना है, उस, वो प्रक्रिया शुरू करना। आ, मेरे हिसाब से कहीं ऑल ऑफ़ the above तो नहीं है, चलिए पढ़ लेते हैं इन तीनों को। दूसरा जो है to inform what a sender wishes to share यानी ये इन्फॉर्म करना कि एक सेंडर क्या भेजना चाहता है शेयर करना चाहता है। और तीसरा है to make a bridge between a sender and receiver यानी जो मैसेज भेजने वाला है, संदेश भेजने वाला है और जो संदेश को पाने वाला है रिसीवर है, उनके बीच में एक ब्रिज बनाना, पुल बनाना। तो इसका मैं, मेरा शक सही था, ये किसी और ने निशान लगाए हुए हैं, किसी बच्चे की बुक है, और इसका सही जवाब ऑल ऑफ़ द अबव होगा, है ना, यानी ये तीनों ही सही हैं। फिर है radio broadcast began in, radio broadcast 1923 में शुरू हुआ। Email is a method of communication to transfer, यानी जो ईमेल है वो एक तरीका है ट्रांसफ़र करने का अपने संदेशों को, मैसेज को इलेक्ट्रॉनिकली। फिर है, दिख रहा है कि नहीं, चलिए ईमेल के बारे में तो आप जानते हैं कि आपका जो मैसेज है वो इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांसफ़र होता है। फिर है the writing of an account of something heard, seen और डन, यानी कोई चीज़ आपने सुनी, देखी या की, उसके उसके अकाउंट बने, उसके बारे में लिखना, ये क्या कहलाता है, रिपोर्ट राइटिंग कहलाता है। In the question given below find the odd one, तो नीचे चार चीज़ें दी गई हैं, उनमें से एक ऑड वन आपको अलग करना है, छांटना है। Newspaper, radio, television, cable television. तो जो न्यूज़पेपर है वो कागज़ पे है, बाकी इनके, इनमें क्या है, ब्रॉडकास्ट होता है, रेडियो पे भी, टेलीविज़न पे भी, केबल टेलीविज़न पे भी, तो वहाँ कागज़ प्रयोग नहीं होता, प्रिंट नहीं होता। तो ये जो न्यूज़पेपर है वो प्रिंट मीडिया का पार्ट है, है ना, बाकी ये तीनों इनमें ब्रॉडकास्टिंग होती है।
फिर देखिए which of the following is a barrier of communication तो इनमें से संप्रेषण में एक बाधा कौन बनता है? तो ये सोमेटिक नॉइज़ ये यहाँ पर थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है, ये सोमेटिक की बजाय सीमेंटिक नॉइज़ होना चाहिए, है ना? सीमेंटिक नॉइज़ क्या होता है? एक टाइप का ये कम्युनिकेशन नॉइज़ है जो तब पैदा होता है जब जो सेंडर होता है, यानी मैसेज भेजने वाला और मैसेज प्राप्त करने वाला, उनके मीनिंग्स अलग अलग होते हैं। इंटरप्रिटेशन अलग अलग होती हैं शब्दों की, प्रतीकों की, सिंबल्स की, साइंस की, है ना? वो कुछ कह रहा है और वो कुछ सुनना है तो ये एक बैरियर पैदा हो जाता है, एक बाधा पैदा पैदा हो जाती है तो ये सीमेंटिक नॉइज़ कहलाता है। आप नोट कर लीजिएगा अपनी नोटबुक में S E M A N T I C semantic noise बोला जाता है उसको। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स देखिए the vital part of communication is तो uh, संप्रेषण का जो uh, मुख्य पार्ट है अंग है वो क्या है? फीडबैक सेंडर मैसेज रिसीवर तो फीडबैक सेंडर मैसेज और रिसीवर भी बेकार है सेंडर भी बेकार है फीडबैक भी नहीं आ ही नहीं सकता जब तक मैसेज नहीं होगा। तो सबसे पहले आपके पास कहने को कुछ होना चाहिए है ना? तो जो सबसे मुख्य अंग है वो मैसेज है। हालाँकि सभी इंपॉर्टेंट है। मैसेज को भेजने वाला भी इंपॉर्टेंट है रिसीव करने वाला भी इंपॉर्टेंट है फीडबैक भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैसेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए fifty seven which of the following statements is true for journals इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सच है जर्नल्स के बारे में? They give all types of news views and entertaining events यानी वो हर प्रकार के न्यूज़ देते हैं, आपको खबर देते हैं व्यूज़ माने विचार देते हैं और एंटरटेनिंग इवेंट्स देते हैं। फिर देखिए which media would be ideal to attract the attention of children to sell chocolates to them यानी कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव होगी अगर बच्चों का ध्यान खींचना है, उनको चॉकलेट्स बेचनी है। तो रेडियो है, न्यूज़पेपर है, टीवी है, लीफलेट्स है। तो हालाँकि ये सभी चीज़ें ध्यान खींचती हैं, रेडियो पर भी खूब सुना जाता है, टीवी पर दिखाया जाता है, भाई आ, वो मंच और उसका प्रचार कितना आता है, सारी चॉकलेट्स का आता है। और लीफलेट्स वो हैं, आपने आपके घरों में डाल जाते होंगे ना, लोग डाल जाते हैं हमारे यहाँ तो बर्गर पिज़्ज़ा वाले जो हैं, पिज़्ज़ा हट का रोज़ डाल के जाता है। तो वो लीफलेट्स होती हैं तो ये बच्चों का ध्यान खींचती हैं बच्चे उठाते हैं, घर के गेट के अंदर पड़ा है बच्चे उठा के लाते हैं, अरे मम्मी ये मंगा दो, हाँ बर्गर कितना अच्छा है, देखो इस पर बना हुआ है। तो वो काफ़ी अट्रैक्टिव होती हैं जो लीफलेट्स होती हैं तो इसका सही जवाब डी होगा।
फिर reach and frequency of an advertisement is calculated by studying the targeted audience over a period of, यानी रीच माने पहुँच होती है, फ्रीक्वेंसी मतलब कितनी बार कोई चीज़ पहुँची, ऑफ एन एडवर्टाइजमेंट यानी किसी चीज़ को आपने एडवर्टाइज किया, उसको प्रचार किया और वो कितने लोगों तक पहुँची और उसका कितना असर हुआ, तो वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है, उसका हिसाब कैसे लगाया जाता है, वो कितने पीरियड में यानी कितने कितने समय का हिसाब लगाया जाता है, तो वो फोर वीक्स का काउंट किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है। फिर है a group discussion is a form of, तो एक जो ग्रुप डिस्कशन है वो डायडिक कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है। फिर है the glossary is the list of, तो जो ग्लोसरी है वो किसकी लिस्ट होती है, देखी होगी आपने बुक के एंड में ग्लोसरी होती है। Technical terms used in the report, तो जो टेक्निकल टर्म्स जो शब्द प्रयोग किए गए हैं, डिफिकल्ट वर्ड्स होते हैं, आ, उनके उनकी लिस्ट होती है। Technical accuracy of language means, एक भाषा की तकनीकी सटीकता, उसका मतलब है, आ, ये क्वेश्चन तो दो बार रिपीट हो गया, पहले भी आ चुका है। Correctness of grammar, spelling and punctuation, तो उसकी ग्रामर सही है, स्पेलिंग सही है, पंक्चुएशन सही है। Because you deserve to know is the punch line used by, because क्योंकि आपको जानना चाहिए, है ना, ये किसकी पंच लाइन है, हिंदुस्तान टाइम्स की है, because you deserve to know. फिर generally speaking in business we communicate, यानी अगर सामान्यतः कहा जाए तो बिजनेस में हम लोग कम्युनिकेट करते हैं both to persuade and inform, यानी इन्फॉर्म माने सूचना भी देते हैं और परसुएड भी करते हैं उनको, मतलब अपनी राय की तरफ मोड़ते हैं। आपने देखा होगा अलग अलग चैनल्स अपनी अपने तरफ लोगों की राय मोड़ने की कोशिश करते हैं, है ना, सबका अपना अपना प्रोपेगेंडा होता है। और आजकल आप न्यूज़ देखते हैं तो ज़रूर आपको समझ में आता होगा कैसे परसुएड करते हैं channels. In which of the following types of communication methods of audio conferencing be classified, यानी in which of the following types, इनमें से किस टाइप में ऑफ कम्युनिकेशन मेथड यानी जो संप्रेषण के तरीके हैं ऑफ ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग, जो ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है एक मतलब दो चार लोगों से मिलके जो बातचीत होती है, कॉन्फ्रेंस होती है, वो उसको क्लासीफाई किया जाता है। वो टू साइडेड वर्बल है ना, टू साइडेड वर्बल में इसको कैटेगराइज किया जाएगा या क्लासीफाई किया जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स देखिए, in business keep telephone calls very short because the other person may not be, यानी बिजनेस में अपनी टेलीफोन कॉल्स को बहुत छोटा रखिए, यानी कि पूरा हालचाल पूछने लग गए, छोटी कॉल्स रखिए क्योंकि जो दूसरा व्यक्ति है may not be free to talk to you. हमेशा आदमी खाली थोड़ी होता है, आपके आपके मोबाइल पर भी आते रहते होंगे, आप काट देते हैं भाई टाइम नहीं है बाद में कॉल करना, तो जो आपकी कॉल है छोटी होनी चाहिए।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है business research gives information to guide जो बिजनेस रिसर्च है वो इंफॉर्मेशन देता है टू गाइड माने प्रदर्शन करने के लिए, यानी सही रास्ता दिखाने के लिए स्टॉक होल्डर्स को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखिए अल्टरनेटिव कम्युनिकेशन is यानी वैकल्पिक संप्रेषण क्या है? A visual form of communicating यानी एक विजुअल फॉर्म है, यानी जो देखकर आप को सूचना मिलती है that replaces spoken words यानी शब्द बोले नहीं जा रहे, आपको कुछ दिखाया जा रहा है। जैसे आप तस्वीर देखते हैं, फोटो देखते हैं तो उससे आपको सूचना मिलती है कि क्या हुआ होगा, तो ये अल्टरनेटिव कम्युनिकेशन कहलाता है। फिर which of the following is not included in the appendix section of a report, तो एक रिपोर्ट के अपेंडिक्स सेक्शन में इनमें से क्या शामिल नहीं होता? तो उसमें कंक्लूजन शामिल नहीं होता। मैप्स उसमें होते हैं, क्वेश्चन होता है, ग्राफ्स होते हैं, लेकिन कंक्लूजन उसमें नहीं शामिल है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखिए, media organisation sometimes survey people about their political opinions और वोटिंग बिहेवियर। तो जो मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, आजकल बहुत चला है क्योंकि 2024 में चुनाव होने वाला है, तो मीडिया ऑर्गेनाइजेशन कभी-कभी सर्वे करते हैं लोगों के बीच में जाके कि उनकी राजनीतिक ओपिनियन क्या है, वोटिंग बिहेवियर क्या है, किसको वोट देंगे। तो लोग, कुछ लोग खुल के बोल देते हैं, है ना। आपने देखा होगा टीवी पे आजकल बहुत आ रहा है कि भैया हम तो राहुल को वोट देंगे, कि भैया हम तो मोदी को वोट देंगे। तो ये मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस करते हैं। सच सर्वेज आर कॉल्ड, तो इन सर्वेज को क्या कहा जाता है? ये पॉल ओपिनियंस कहलाती हैं, यानी चुनाव के बारे में आपकी जो राय है पॉल ओपिनियंस कहलाती है। फिर question number seventy one, which of the following is not a method of establishing and sustaining marketing relations, यानी इनमें से कौन सा मेथड नहीं है, इज़ not a method, कौन सा तरीका नहीं है एस्टेब्लिश करने का, स्थापित करने का, एंड सस्टेनिंग माने बनाए रखने का, मार्केटिंग रिलेशंस, मार्केट के बाजार के जो संबंध हैं आपके उनका। तो जो फोर्स, फोर्स माने ताकत है भाई, ताकत से थोड़ी ना आप रिलेशंस बनाए रख सकते हैं, ज़बरदस्ती थोड़ी करेंगे कि हमारा ही सामान खरीदो, आ, को, किसी को अच्छा लगेगा तो खरीदेगा, नहीं अच्छा लगेगा नहीं खरीदेगा। तो इसमें फोर्स शामिल नहीं है। बाकी आप प्रेस रिलीज, प्रेस में आप अपने एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं, एडवर्टोरियल आप निकाल सकते हैं, फीचर आर्टिकल आप निकाल सकते हैं, लेकिन ताकत यूज़ नहीं कर सकते। फिर 72 देखिए question number, the chronological development of information in the body of the report is done according to the, यानी क्रोनोलॉजिकल होता है क्रमबद्ध डेवलपमेंट माने विकास ऑफ इंफॉर्मेशन सूचना का, in the body of the report यानी जो आपकी रिपोर्ट है उसमें वो कैसे होता है? According to the order in which events occurred, यानी ऑर्डर माने भी क्रम होता है, तो उसी क्रम में आपको रिपोर्ट देनी होती है, सूचनाएँ देनी होती हैं जिसमें इवेंट्स अकर्ड यानी घटनाएँ हुई थी। पहले जो हुआ वो पहले बताना है, बाद में जो हुआ वो बाद में बताना है, है ना। तो ये हुआ order in which events occurred. फिर क्वेश्चन नंबर 73 देखिए, when the speaker wants to convey information efficiently and get work done it is best to, यानी व्हेन जब द स्पीकर वांट्स यानी बोलने वाला चाहता है, टू कन्वे माने पहुंचाना, इंफॉर्मेशन सूचना, एफिशिएंटली यानी सटीक रूप से, कुशलतापूर्वक, एंड गेट वर्क डन और काम करवाना चाहता है, इट इज़ बेस्ट टू, तो सबसे अच्छा क्या होता है, use words with denotative meaning, यानी शब्द ऐसे ही प्रयोग करना जिनका के डिनोटेटिव मीनिंग हो, मतलब कि जो शाब्दिक अर्थ होता है वो डिनोटेटिव मीनिंग होता है, जो वर्ड है उसका वही मीनिंग। जैसे कि वार्म शब्द है, वार्म माने गर्म होता है, तो ये इसका डिनोटेटिव मीनिंग हुआ। लेकिन हम कहते हैं ना उसने वार्म वेलकम किया, अब वहाँ जो वार्म है उसमें फीलिंग्स होती हैं, यानी उसने प्यार के साथ, गर्मजोशी के साथ हमारा स्वागत किया, और हम कहते हैं कोल्ड वेलकम किया, तो कोल्ड माने वैसे ठंडा होता है, जैसे बर्फ़ ठंडी होती है, आप फ्रिज से पानी निकालते हैं वो कोल्ड होता है, तो वो उसका डिनोटेटिव मीनिंग हुआ। और उसने हमारा कोल्ड वेलकम किया, मतलब कि कोई गर्मजोशी ही नहीं थी, उसको कोई खुशी ही नहीं थी हमारे आने की, तो वो कनोटेटिव मीनिंग हुआ। तो अब यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन हमको एग्जैक्टली देनी है तो हमको शब्दों का वही मीनिंग प्रयोग करना है। जो कनोटेटिव मीनिंग होता है वो लिटरेचर में ज़्यादा यूज़ होता है, है ना, यहाँ मास मीडिया में नहीं होता, बिजनेस कम्युनिकेशन में नहीं होता, तो यहाँ डिनोटेटिव ही आएगा। The term communication climate means blank space relationship in an organisation, तो intrapersonal relationship in an organisation. फिर देखिए which one of the format for internal communication in the organisation. अभी ये पहले भी आ चुका है, यानी एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो इंटरनल कम्युनिकेशन होता है उसको मेमो राइटिंग बोलते हैं। Uh, फिर देखिए in organisations the flow of communication sometimes slows down because there are too many, यानी कभी-कभी ऑर्गेनाइजेशन में कम्युनिकेशन स्लो हो जाता है, धीमा हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे हियरार्किकल लेवल्स होते हैं। हियरार्की क्या होती है, संस्तरण कहा जाता है इसको हिंदी में, कि वो ऊंचा है, वो उससे ऊंचा है, वो उससे ऊंचा है, तो डायरेक्टली बात नहीं कर पाते। जैसे कि आ, आ, हम जो टीचर्स हैं वो आपस में आराम से बात कर लेते हैं, लेकिन जब हमें प्रिंसिपल से बात करनी होती है तो हम थोड़ा सोचते हैं, झिझकते हैं, हेजिटेशन होता है कि डायरेक्टली ऐसे बात नहीं कर पाते कि प्रिंसिपल कहीं नाराज़ ना हो जाए, है ना। तो वो एक हियरार्किकल लेवल्स होते हैं, या फिर जो हमारे और कंट्रोलर हैं, मान लीजिए एसडीएम है या डीएम है, तो उनसे और हम डायरेक्टली बात नहीं कर पाते क्योंकि उनका लेवल अलग है।
तो इसकी वजह से जो कम्युनिकेशन है वो कभी कभी स्लो हो जाता है, हमारी बात उन तक पहुँच ही नहीं पाती है। फिर देखिए which of the following is matched with Press Trust of India तो it is a news agency press PTI PTI का नाम आपने खूब सुना होगा। फिर the term of reference for producing a specific report are given by the तो जो टर्म्स ऑफ़ रेफरेंस हैं एक स्पेसिफिक रिपोर्ट देने के लिए वो uh, दिए जाते हैं किसके द्वारा? ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन देखिए। When writing the speech outline the author is suggested writing in short phrases in single words in full sentences no specific style. क्या पूछा है question when writing the speech outline यानी जब स्पीच आउटलाइन लिख रहे हैं द ऑथर is suggested तो ऑथर को ये सुझाव दिया जाता है राइटिंग कि वो लिखे। इन शॉर्ट फ्रेजेस छोटे फ्रेजेस में in single words single words में in full sentences full sentences में नो स्पेसिफिक स्टाइल कोई स्पेशल स्टाइल नहीं है। अब नो स्पेसिफिक स्टाइल इसका जवाब इसलिए होगा क्योंकि uh, जो बोलने वाला है वो ये देखकर बोलेगा कि किस प्रकार की ऑडियंस को संबोधित कर रहा है है ना? हर जगह आप एक तरीके से नहीं बोल सकते। कहीं आप शॉर्ट फ्रेजेस में बोलते हैं, कहीं सिंगल वर्ड्स में बोलते हैं, कहीं फुल सेंटेंसेस में बोलते हैं। तो इसके लिए कोई स्पेसिफिक स्टाइल कोई विशेष शैली आपको प्रेस्क्राइब नहीं की जा सकती, इसलिए यहाँ नो स्पेसिफिक स्टाइल होगा। फिर देखिए question number eighty in communication a major barrier to reception of message is यानी एक मुख्य बैरियर माने बाधा होती है तो कम्युनिकेशन में, संप्रेषण में एक मुख्य बाधा है टू रिसेप्शन माने प्राप्त करने में ऑफ़ मैसेज संदेश को। वो क्या है? Audience attitude audience knowledge audience education audience income तो ऑडियंस एटीट्यूड इसमें मुख्य बाधा है, यानी ऑडियंस आपका मैसेज प्राप्त करना चाहता है, नहीं चाहता है, या उसका आ, क्या एटीट्यूड है उस पर डिपेंड करता है। तो ये ये सही जवाब है। Scanning means reading quickly to know. Scanning का मतलब है जल्दी से पढ़ना, ये जानने के लिए the specific piece of information. ये जो ख़ास इंफॉर्मेशन है, ख़ास सूचना क्या है, उसको जानने के लिए जल्दी से पढ़ना स्कैनिंग है। फिर public relation is the practice of managing the flow of information between. Public relation क्या है?
प्रैक्टिस माने तरीका है ऑफ़ मैनेजिंग संभालने का the flow of information जो बहाव है सूचना का between organisation and its clients यानी एक संगठन है ऑर्गेनाइजेशन माने संगठन और इसके जो क्लाइंट्स हैं उनके बीच में। फिर what does the marcom convey the company's value proposition through a variety of print electronic and social media तो मारकॉम का ये मतलब है। तो आया समझ मा, मारकॉम की जो फुल फॉर्म है मार्केटिंग कम्युनिकेशन होता है है ना? मार्केटिंग कम्युनिकेशन अलग अलग जो मार्केटिंग चैनल्स हैं टूल्स हैं उनका कॉम्बिनेशन होता है। और वो इस चीज़ पर फोकस करता है कि कैसे बिज़नेस कम्युनिकेट एक मैसेज जो उनका मैसेज है वो कैसे कम्युनिकेट किया जाए, उनका जो डिज़ायर्ड मार्केट है, यानी जहाँ वो चीज़ें बेचना चाहते हैं तो अपना जो मैसेज है, संदेश है, वहाँ तक कैसे पहुँचाएँ। तो उसके लिए जो वर्ड यूज़ किया जाता है मार्केटिंग कम्युनिकेशन और उसकी शॉर्ट फॉर्म मार्कॉम यूज़ की जाती है। तो ये भी आपके एग्ज़ाम में आ सकता है कि मार्कॉम की फुल फॉर्म क्या है तो मार्केटिंग कम्युनिकेशन। तो ये एक print media, electronic media, social media, हर तरीके से अपना मैसेज पहुंचाते हैं ना, अपना इंफॉर्मेशन पहुंचाते हैं और अपना एडवर्टाइजमेंट करते हैं, तो वो मार्केटिंग कम्युनिकेशन कहलाता है। फिर नेक्स्ट देखिए, if a person replies like I see, ये M M, then it is known as, तो इसको क्या आ, कहा जाता है? ये एम्बिगुअस फीडबैक कहलाता है, है ना। समझ में नहीं आ रहा, वो हाँ कर रहा है ना कर रहा है, आई सी अच्छा ठीक, आई सी का मतलब हाँ समझ में आ गया, हाँ ठीक है ठीक है, तो ऐसे बोलते हैं, तो इस सामने वाले का पता ही नहीं चल रहा कि कह क्या रहा है, तो ये एम्बिगुअस फीडबैक कहलाता है। एम्बिगुअस का मतलब जिसको आप एक से ज़्यादा तरीके से इंटरप्रेट कर सकते हैं कि सामने वाले को आपकी बात अच्छी लगी नहीं अच्छी लगी, तो एम्बिगुअस होता है वो, जो समझ में क्लियर नहीं होता एम्बिगुअस। फिर देखिए, to make the presentation effective and impressive you should use, यानी अपने जो प्रेजेंटेशन है उसको प्रभावशाली बनाने के लिए, इंप्रेसिव बनाने के लिए आपको क्या यूज़ करना चाहिए? A simple and active form of sentences. Simple sentence होना चाहिए और एक्टिव सेंटेंसेस होने चाहिए, पैसिव नहीं होने चाहिए उसमें। फिर looking quickly over a book to get a superficial idea of the content is called, यानी किसी किताब को क्विकली देखना, एक उसका सुपरफिशियल ऊपरी सतही आइडिया यानी विचार आपको मिल जाए कि क्या कहनी चाहती है ये किताब, ढंग से आपने डीपली नहीं पढ़ा तो वो क्या कहलाता है? स्किमिंग कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 87 देखिए क्या कह रहा है।
Which of the following is an example of a channel used in the communication process? तो इनमें से कौन सा एक उदाहरण है जो कम्युनिकेशन प्रोसेस में, संप्रेषण की प्रक्रिया में चैनल माने माध्यम जो प्रयोग किए जाते हैं। तो ईमेल है, न्यूज़पेपर है, टेलीफोन लाइंस हैं, तो ये सभी संप्रेषण के लिए प्रयोग किए जाते हैं, तो ऑल ऑफ द एबव। अच्छा, पहले एक क्वेश्चन आया था जिसमें टेलीफोन लाइंस, टेलीफोन को एक्सक्लूड किया गया था, है ना। तो वो जो क्वेश्चन था ध्यान रखिएगा, उसमें मास कम्युनिकेशन था, है ना। लेकिन कम्युनिकेशन प्रोसेस यानी हमें अपनी बात किसी तक पहुंचानी है तो वो तो टेलीफोन उसके लिए यूज़ होता है, लेकिन जो मास मीडिया है या मास कम्युनिकेशन है उस, उसका ये माध्यम नहीं है टेलीफोन। तो दोनों में डिफरेंस याद रखिएगा। फिर देखिए next question, which of these is not one of the seven C's of communication. ये सेवन सीज ऑफ कम्युनिकेशन फिर आ गए, और मैंने आपको बताया था पिछले, आपने नोट किए होंगे, मैंने कहा था कि आप नोट कर लेना। करेक्टनेस, क्लैरिटी, कंसाइजनेस, ये तीनों हैं उसमें। कैरेक्टर उसका पार्ट नहीं है सेवन सीज ऑफ कम्युनिकेशन में। मैंने शुरुआत में ही बताए थे, पहले भी एक क्वेश्चन आ चुका है सेवन सीज ऑफ कम्युनिकेशन में, तो वो जो मैंने सातों बताए थे वो ज़रूर आप नोट कर लीजिएगा। फिर है a message is a signal that serves as. तो जो मैसेज है वो एक सिग्नल होता है, संकेत होता है, जो क्या काम करता है, a stimulus for a receiver. तो जो रिसीवर है, जो प्राप्त करता है, उसके लिए स्टिमुलस का काम करता है। स्टिमुलस क्या होता है, कोई भी चीज़ जो हमको प्रेरित करती है, प्रेरक कहलाता है हिंदी में। स्टिमुलस को क्या कहते हैं, प्रेरक, यानी प्रतिक्रिया देने के लिए कोई चीज़ हमको स्टिमुलेट कर रही है, है ना, हमको प्रेरित कर रही है, तो वो स्टिमुलस कहलाता है। तो जो मैसेज है, किसी का मैसेज आया तो तभी तो हम प्रतिक्रिया करेंगे, कोई मैसेज नहीं आया तो हम क्यों स्टिमुलेट होंगे। तो ये स्टिमुलस का काम करता है मैसेज। फिर क्वेश्चन नंबर 90 देखिए, every company writes annual reports and about the schemes run by the company to know. यानी हर कंपनी एनुअल रिपोर्ट लिखती है अपनी स्कीम्स के बारे में, योजनाओं के बारे में जो कि कंपनी चला रही है, जानने के लिए। इसके ऑप्शंस देख लीजिए, द एक्चुअल परफॉर्मेंस यानी जो वास्तव में परफॉर्मेंस क्या चल रही है बिजनेस की, to identify the areas of business growth यानी कौन से वो एरिया हैं, कौन से क्षेत्र हैं, आइडेंटिफाई माने पहचानना, पहचानने के लिए उन क्षेत्रों को जहां बिजनेस उनका ग्रो कर सकता है, आगे और डेवलप कर सकता है, विकास कर सकता है। To achieve greater efficiency in management, to achieve माने प्राप्त करना, ग्रेटर एफिशिएंसी और ज्यादा कुशलता, इन मैनेजमेंट माने व्यवस्था में, तो इन सब के लिए तो ऑल ऑफ द एबव ये सही जवाब है। फिर question number 91, which of the following may not be accomplished through vertical communication. ये अकम्प्लिश्ड की स्पेलिंग थोड़ी गलत है, L I S H E D होना चाहिए। तो वर्टिकल कम्युनिकेशन के थ्रू इनमें से क्या नहीं हो सकता? प्रॉब्लम सॉल्विंग, Camaraderie, task coordination, conflict resolution. तो प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं हो सकता, सही जवाब है। A dialogue between a human being and a computer program that occurs simultaneously in various forms is described as, यानी इंसान और कंप्यूटर के बीच में जो डायलॉग होता है, बातचीत होती है, वो मैन मशीन स्पीक कहलाता है। फिर most of our working time goes in, ज़्यादातर हमारा जो वर्किंग टाइम है वो किसमें निकलता है? हियरिंग, सुनने में निकलता है। फिर नेक्स्ट है who selects the head and breaks for a news bulletin. तो न्यूज़ बुलेटिन के लिए जो हेड हैं, ब्रेक हैं, वो कौन सेलेक्ट करता है? डायरेक्टर जनरल सेलेक्ट करता है? नहीं, ये सही जवाब नहीं होगा, इसमें न्यूज़ एडिटर ही आएगा। न्यूज़ एडिटर ये सही जवाब है, डायरेक्टर जनरल नहीं, न्यूज़ एडिटर सेलेक्ट करता है। फिर नेक्स्ट देखते हैं, When was the censorship imposed on the Indian press. तो भारतीय प्रेस पर सेंसरशिप कब थोपी गई थी, यानी आप ये न्यूज़ दिखा सकते हैं, ये न्यूज़ नहीं दिखा सकते, तो ये 1975 में थोपी गई थी। आपको याद होगा इंदिरा गांधी जी के टाइम में इमरजेंसी लगी थी, तो इमरजेंसी में अपने विरोधियों को पकड़ पकड़ के आप जेल में डाल सकते हैं, आप प्रेस को कंट्रोल कर सकते हैं कि भाई ये खबर आप छापेंगे, ये खबर आप नहीं छापेंगे, है ना। उस वक्त ये सारे न्यूज़ चैनल्स तो नहीं थे, आजकल तो आप कर ही नहीं सकते, है ना, सेंसरशिप इम्पोज कर ही नहीं सकते प्रेस पे। एक चैनल को रोक लेंगे आप, दूसरे दो को रोक लेंगे, तीन को रोक लेंगे, इतने सारे सैकड़ों चैनल्स हैं, किस किस को रोक लेंगे। तो अब तो ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन 1975 में जब इमरजेंसी लागू हुई थी तब ये हुआ था, तो सही जवाब 1975 है। फिर a cross cultural training program might include, तो क्रॉस कल्चरल ट्रेनिंग प्रोग्राम में आ, क्या चीज़ शामिल हो सकती है, ये पहले भी आ चुका है। Communication technique, negotiation styles, business etiquettes, all of the above. तो ऑल ऑफ द सारी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं जब किसी को ट्रेनिंग दी जाती है क्रॉस कल्चरल, यानी एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति के बीच में जो आदान प्रदान है उसकी ट्रेनिंग दी जाती है, तो ये सारी चीज़ें उसमें शामिल होती हैं। साइट स्टैंड्स फॉर, साइट का मतलब है सैटेलाइट इंस्ट्रक्शनल टेलीविज़न एक्सपेरिमेंट। फिर CHEER stands for children enrichment education through radio. फिर क्वेश्चन नंबर 99 देखिए। अच्छा, Which of these is the conventional means, यानी इनमें से कौन सा कन्वेंशनल तरीका है ऑफ सेंडिंग इंफॉर्मेशन, सूचना भेजने का, क्विकली तेजी से, एंड एफिशिएंटली कुशलतापूर्वक, इन एन ऑफिस एक कार्यालय में, प्राइमरीली यानी प्रारंभिक रूप से, because of simplicity of its readymade format, यानी सरलता होती है और ये रेडीमेड फॉर्मेट होता है, उसका तैयार फॉर्मेट होता है, तो वो मेमोरेंडम है। फिर लास्ट क्वेश्चन देखिए, which is what is an external correspondence. External माने बाहरी, करस्पॉन्डेंस यानी सूचना देना, बाहर सूचना देना, issued to the mass media, जो कि मास मीडिया को इश्यू किया जाता है, यानी आप रेडियो में के लिए, टीवी के लिए, अखबार के लिए जो सूचना देते हैं, ऑन अ स्पेसिफिक इश्यू, किसी ख़ास इश्यू पर, which is meant for public consumption, यानी जो पब्लिक कंजम्पशन के लिए, जनता के जानने के लिए होता है, तो उसको क्या कहते हैं, प्रेस रिलीज कहते हैं। यानी कोई भी घटना होती है, कोई भी मीटिंग है, तो उसके बाद एक प्रेस रिलीज की जाती है, इश्यू की जाती है, तो वो क्या होती है कि जनता को क्या जानना चाहिए, जनता तक आपको क्या सूचना पहुंचनी है, मीटिंग में क्या हुआ, क्या कंक्लूजन निकला, तो उसके लिए प्रेस रिलीज निकाली जाती है। हाउस रिलीज नहीं होता, प्रेस नोट नहीं होता, हाउस रिपोर्ट नहीं होता, सही जवाब प्रेस रिलीज है। ठीक है, तो ये था आपका सेकंड पेपर। थर्ड पेपर देखते हैं। तो थर्ड पेपर आपका कम्युनिकेशन स्किल्स है और ये कुछ इस तरीके से आएगा, descriptive ही आएगा। सेकंड पेपर ही आपका objective है। फर्स्ट पेपर पे आप पहले वीडियो देख ही चुके होंगे। थर्ड पेपर में देखिए सेक्शन ए है, जिसमें से आपको पांच क्वेश्चन करने हैं। पहले नोट ऊपर दिया ही हुआ है, attempt any five questions from section A, any three questions from section B और and two questions from section C. तो इसमें देखिए जो पहला क्वेश्चन है, what is comprehension, comprehension क्या होता है, what is the origin of the word comprehension, comprehension शब्द कहाँ से लिया गया है, what is logical and reasoning ability, ये क्या होती है लॉजिकल और reasoning ability, how can we improve our communication skills, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स हम कैसे सुधार सकते हैं, what do you understand about the grammar, grammar से आप क्या समझते हैं, how can you improve your reading comprehension, यानी पढ़कर आप कॉम्प्रीहेंड माने समझना होता है, तो आप कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं कि पढ़ने, पढ़ के कोई चीज़ आपको समझ में आए। What is the difference between verbal and non verbal reasoning, तो वर्बल और नॉन वर्बल रीजनिंग के बीच में क्या अंतर है। What are the different levels of comprehension, तो कॉम्प्रिहेंशन के अलग-अलग लेवल्स क्या हैं, अलग-अलग स्तर क्या हैं। फिर सेक्शन बी में देखिए एक पैराग्राफ दिया हुआ है और उस पैराग्राफ पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, है ना। पैराग्राफ पढ़ेंगे आप और फिर इन क्वेश्चंस का आंसर देंगे। क्या पढ़ लिया जाए ये पैराग्राफ?
काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा मेरे हिसाब से। The effect of books is twofold they preserve knowledge in time and spread it in space यानी जो किताबें हैं, उनका प्रभाव दो तरीके से होता है। वो समय के साथ नॉलेज को प्रिजर्व करती हैं, सुरक्षित रखती हैं और उसको समय के साथ फैलाती हैं, यानी स्पेस में फैलाती हैं, जगह पर फैलाती हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाती हैं किताबें, वहाँ फैलाती हैं और समय के साथ भी फैलाती हैं। कभी की लिखी गई किताबें आज तक ज़िंदा हैं, आज तक हम उनको पढ़ रहे हैं। Suppose for example that you think of an important idea आप उदाहरण के लिए आप सोचिए, आप किसी इम्पोर्टेंट आइडिया के बारे में सोचिए, किसी महत्वपूर्ण विचार के बारे में सोचिए। Unless you can write it down your idea will probably die तो यदि आप अपने उस आइडिया को नहीं लिखेंगे, आपके दिमाग में कोई ख्याल आया अच्छा ख्याल आया और आपने नहीं लिखा तो वो संभवतः वो आइडिया आपका मर जाएगा when you die जब आप मर जाएँगे तो आपके लिए उस आइडिया को लिखना ज़रूरी होता है, नहीं तो आपके साथ ही मर जाएगा। Even if you do write it down अगर आप उसको लिख भी देते हैं it perishes as soon as the mice eat the paper आपने किसी कागज़ पर लिखा और चूहे उस कागज़ को खा गए तो वो आइडिया ख़त्म हो गया। Which they often do and too quickly which जो कि दे यानी कि जो चूहे हैं माइस के लिए आया, चूहे अक्सर करते हैं और बहुत जल्दी करते हैं, कागज़ कहीं भी रखा है, कपड़ा रखा है, काट डालते हैं, खा डालते हैं। But once it has been printed in book form लेकिन एक बार अगर उसको किताब की शक्ल आपने दे दी और प्रिंट करवा दिया उसको it does not matter how soon you die तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कितनी जल्दी आप मर गए और how many copies of what you had written were eaten by mice या फिर जो आपने बुक लिखी थी उसकी कितनी कॉपी चूहों ने खा ली for so long as one copy remains अगर एक भी किताब उसमें से रह गई, आपकी ने जो बुक लिखी है उसकी एक भी कॉपी अगर रह गई the idea can be make to fast for as long as people choose to go on printing it तो जो आपका आइडिया है, आपका जो विचार है, वो तब तक ज़िंदा रहेंगे जब तक कि लोग उसको रीप्रिंट करते रहें। एक किताब की कॉपी बच गई तो उसको रीप्रिंट किया जा सकता है। And so it will live long after you had died तो आपके मरने के बाद भी जो आपके आइडियाज़ हैं वो किताब की शक्ल में लंबे समय तक ज़िंदा रहेंगे। अब देखिए इस पैसेज पर बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो देख लीजिए। Write a gist of the passage तो इस पैसेज की एक जिस्ट लिखनी है, जिस्ट माने समरी। तो अब जिस्ट ज़्यादा बड़ा पैसेज तो है नहीं, आप देख रहे हैं तीन चार सेंटेंस ही हैं। अब जिस्ट आप, जिस्ट क्या होती है, आपको वन थर्ड लिखना होता है जितना पैसेज है। अब इसमें कितनी लाइन्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और ये नौवीं वाली दस मान, नौ लाइन मान लीजिए, तो नाइन लाइन्स को आपको तीन लाइन्स में लिखना है, तो वो जिस्ट हो गई, समरी हो गई। अब तीन लाइन्स में आप क्या लिखेंगे, आप यही लिखेंगे कि भाई अगर कोई आइडिया हमारे दिमाग में आता है, if we have an idea in our mind, we should try to publish it in the form of a book so that it may outlive us.
If we write that idea on paper it can be eaten by the mice but the book will remain forever, है ना। इतना काफ़ी है आपके लिए, ये आपकी जिस्ट हो गई। सेकंड क्वेश्चन देखिए, what is the importance of books. अब किताबों की इम्पोर्टेंस क्या है, महत्व क्या है, तो अभी आपने पढ़ा ही uh, कि बुक्स की इम्पोर्टेंस क्या है। Books keep ideas forever, है ना, keep ideas living forever ऐसे कर दीजिएगा, या फिर आप और अच्छा लिख सके तो ये कर दीजिए, books immortalise the ideas of human beings, यानी जो किताबें हैं वो इंसानों के विचारों को, ख्यालों को अमर कर देती हैं। फिर देखिए, what will happen if we do not write an important idea. अगर हम एक इम्पोर्टेंट uh, आइडिया को लिखेंगे नहीं तो क्या होगा, अभी आपको बताया गया पैसेज में, है ना। If we do not write an important idea it will die with our death. इतना सा हो गया इसका जवाब। Suggest a suitable title for the passage, तो इस पैसेज का एक उचित टाइटल आपको देना है, तो आप कह सकते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ बुक्स, इसका सही टाइटल हो सकता है। फिर why is a book valuable, तो ये ऊपर भी क्वेश्चन आया है, सेम है, why, what is the importance of books और why is a book valuable, तो दोनों का लगभग एक ही जवाब होगा। A book is valuable because it keeps ideas living forever, है ना। शेक्सपियर ने सोलहवीं शताब्दी में क्या लिखा, हम उसको आज भी पढ़ रहे हैं क्योंकि बुक फॉर्म में वो हमारे पास अवेलेबल है, है ना, तो इसीलिए बुक्स वैल्यूएबल हैं। अब सेक्शन सी देख लीजिए, यहाँ पर attempt any two of the following questions, इसमें से चार क्वेश्चन दे रखे हैं, इनमें से आपको दो करने हैं। What is the meaning of comprehension in English, तो इंग्लिश में कॉम्प्रिहेंशन का क्या मतलब है, and what are the salient features, और क्या मुख्य विशेषताएं हैं ऑफ जनरेटिव ग्रामर की, जनरेटिव ग्रामर की क्या विशेषताएं हैं, ये आपको लिखना है। लॉन्ग क्वेश्चन लिखना होगा, दो पेज, ढाई पेज, तीन पेज, जितना आप लिख पाएँ। Write a letter to your father regarding the importance of the general English in the modern language. तो पिताजी के लिए आप कितना भी लंबा ख़त लिख सकते हैं, है ना, इनफॉर्मल लेटर है तो आपको एक बड़ा सा ख़त लिखना है, है ना, क्योंकि भाई साढ़े सात मार्क्स आपको इसमें लेने हैं। लॉन्ग क्वेश्चन है तो लॉन्ग क्वेश्चन दो पेज से कम का तो होना ही नहीं चाहिए आपका, तो मिनिमम दो पेज का तो ज़रूर लिखिएगा, और जितना बड़ा आप लिख पाएँ उतना तो ज़रूर लिखिएगा कि भाई जनरल इंग्लिश की आधुनिक युग में क्या इम्पोर्टेंस है, क्या महत्व है। अगर आपको ग्रामर नहीं आती, अगर आपको लैंग्वेज नहीं आती है, आपकी वोकेबलरी अच्छी नहीं है, ट्रांसलेशन आपको नहीं आता, एक्टिव पैसिव नहीं आता आपको, ग्रामर नहीं आती आपको, ये सब कुछ जनरल इंग्लिश में पढ़ाया जाता है, तो ये सब कुछ नहीं आता आपको तो आप कम्युनिकेट कर ही नहीं सकते, आप गलत लिखेंगे। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। कई सारे आप इसमें पॉइंट्स डाल के लिख सकते हैं, बिना पॉइंट्स के भी लिख सकते हैं, मज़े से आप तीन चार पेज का लिख सकते हैं, लेकिन तीन चार पेज का ना भी लिख पाएँ तो दो पेज का ज़रूर लिख दीजिएगा इस तरीके का answer. What do you understand by language of English? Language of English से आपका क्या तात्पर्य है? Illustrate your answer with the suitable examples, और सुइटेबल एग्जाम्पल्स देकर आपको अपने आंसर uh, देना है यहाँ पर। तो भाई इंग्लिश लैंग्वेज पर तो आप कितना भी लिख सकते हैं, अनलिमिटेड है। तो ये आपके थर्ड पेपर था, लगभग ऐसा ही आएगा, ज़रूरी नहीं यही क्वेश्चंस आए, रिपीट भी हो सकते हैं, क्वेश्चंस रिपीट होते भी रहते हैं एग्जाम में, जो आए हुए पिछले प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हैं, तो ये इम्पोर्टेंट तो हैं ही अपने आप में, और आप इसी तरीके से तैयारी कर सकते हैं। देखिए, मुझे अगर वक्त मिलता है तो मैं आपके लिए एक दो वीडियो और बनाऊंगी सेकंड और थर्ड पेपर पर। अदरवाइज़ आप इस वीडियो से आपको आइडिया हो गया होगा कि किस तरीके का आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। ठीक है, ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।